डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। यह समझना मुश्किल है कि कनाडा आखिर भारत के साथ कैसे रिश्ते रखना चाहता है। विराम। इटली में आयोजित जी सेवन के शिखर सम्मेलन में कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो भारतीय प्रधानमंत्री से मिले तो कहा कि भारत के साथ कनाडा का कई मामलों में बेहतर तालमेल है और नई सरकार के साथ बातचीत आगे बढ़ाने का अवसर दिखाई दे रहा है। विराम। मगर वहां से लौटते ही उनका रुख बदल गया। विराम। खालिस्तानी अलगाववादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की बरसी पर वहां की संसद में एक मिनट का मौन रखा गया। विराम। पिछले वर्ष कनाडा में निज्जर की हत्या कर दी गई थी। विराम। तब कनाडा सरकार ने आरोप लगाया था कि उसकी हत्या में भारतीय अधिकारी शामिल थे। विराम। हालांकि वह अभी तक इसका कोई सबूत नहीं पेश कर सका है। विराम। उसके बाद से कई जगहों पर खालिस्तानी अलगाववादियों ने भारत के खिलाफ उकसाने वाली गतिविधियां चलाई, कोमा भारत की तरफ से उन पर सख्त कदम उठाने की अपील की गई, कोमा मगर कनाडा सरकार उन पर चुप्पी साधे रही। विराम। अब निज्जर की बरसी पर संसद में मौन रखने का प्रकरण एक तरह से भारत को उकसाने का नया प्रयास है। पैरा। यह हैरानी की बात है कि निज्जर आखिर कनाडा सरकार को इतना प्रिय क्यों हो गया। विराम। आमतौर पर किसी देश की संसद में राष्ट्र के किसी सम्मानित व्यक्ति, कोमा किसी हादसे, कोमा जनसंहार या युद्ध में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी जाती है। विराम। ऐसा नहीं माना जा सकता कि निज्जर की गतिविधियों को लेकर कनाडा सरकार अनजान हो। विराम। भारत ने उसे आतंकवादियों की सूची में डाल रखा था। पैरा।
आतंकवाद के खिलाफ भारत की कटिबद्धता भी कनाडा से छिपी नहीं है। फिर भी कनाडा सरकार निज्जर की हत्या को इतना तूल दे रही है, कोमा तो इससे यही जाहिर होता है कि न तो वह आतंकवाद पर अंकुश लगाने को लेकर गंभीर है और न भारत के साथ अपने रिश्ते बेहतर बनाने को लेकर। विराम। अगर ट्रूडो सरकार भारत के साथ बातचीत आगे बढ़ाने की इच्छुक होती, कोमा तो निज्जर को इतना महत्व न देती कि संसद में उसे श्रद्धांजलि दी जाती। विराम। यह तो स्पष्ट है कि इस तरह निज्जर को महत्व देकर ट्रूडो वहां रह रहे सिख समुदाय का जनाधार अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रहे हैं, कॉमा इसका कुछ लाभ शायद इस चुनाव में उनकी पार्टी को भी मिल जाए, कॉमा मगर इससे भारत के साथ जो रिश्ते खराब हो रहे हैं उसकी भरपाई आसान नहीं होगी। विराम। पैरा। अगर खालिस्तान की मांग को लेकर चलाई जा रही हिंसक मुहिम से कनाडा सरकार अनजान नहीं है और न वह इस बात से बेखबर है कि किसी भी देश में चलाई जाने वाली कोई भी अलगाववादी गतिविधि दहशतगर्दी के दायरे में आती है। विराम। पंजाब के लोग खुद अलग राज्य का मुद्दा नहीं उठाते, कॉमा मगर Canada, comma America, comma Britain, comma Australia आदि देशों में जाकर बस गए और वहां की नागरिकता ले चुके कुछ लोग इसे लेकर उपद्रव करते देखे जाते हैं, कॉमा तो उन पर अंकुश लगाने में मदद करने के बजाय अगर वहां की सरकारें उन्हें प्रश्रय देती हैं, कॉमा तो इसे किसी भी रूप में स्वस्थ कूटनीति नहीं कहा जा सकता। विराम। इससे आतंकवादियों का मनोबल बढ़ता है और आखिरकार इसका खमियाजा किसी एक देश को नहीं, कोमा सारी दुनिया को भुगतना पड़ता है। विराम। कनाडा सरकार के जवाब में भारत ने कनिष्क विमान हादसे की बरसी मनाने का फैसला किया है। विराम। ऐसे तनातनी वाले वातावरण से आखिरकार नुकसान कनाडा को ही अधिक होगा। पैरा पढ़ाई लिखाई का स्तर ऊंचा उठने कोमा खान पान कोमा फैशन कोमा रहन सहन आदि मामलों में आधुनिकता बोध पैदा होने के बावजूद स्त्रियों को लेकर भारतीय समाज में पुरुषवादी सत्ता शिथिल नहीं हो पाई है। विराम। इसी का नतीजा है कि स्त्रियों के खिलाफ अपराध हर बार बढ़े हुए ही दर्ज होते हैं। विराम। राष्ट्रीय महिला आयोग के पास इस वर्ष अभी तक बारह हजार छह सौ शिकायतें पहुंची कोमा जिनमें से ज्यादातर गरिमा के साथ जीने के अधिकार को ध्वस्त करने से संबंधित थीं। विराम। उनमें घरेलू हिंसा कोमा उत्पीड़न कोमा दहेज प्रताड़ना कोमा छेड़छाड़ कोमा पीछा करने कोमा यौन उत्पीड़न कोमा बलात्कार तथा बलात्कार की कोशिशों की शिकायतें दर्ज कराई गई। विराम। इनमें 518 शिकायतें ऐसे मामलों में पुलिस की उदासीनता को लेकर भी दर्ज कराई गई। विराम। सबसे अधिक शिकायतें उत्तर प्रदेश से आई। विराम। इससे एक बार फिर तमाम कोशिशों कोमा स्त्री सुरक्षा के उपायों आदि के दावों पर प्रश्न चिन्ह लगे हैं। विराम। उत्तर प्रदेश में स्त्री सुरक्षा के दावे सबसे ज्यादा बढ़ चढ़कर किए जाते हैं कोमा मगर स्त्री पर हिंसा की सबसे अधिक शिकायतें वहीं से मिलती हैं। पैरा। दरअसल स्त्रियों के प्रति अत्याचार का सिलसिला इसलिए नहीं रुकने पा रहा कि आम भारतीय समाज उन्हें सम्मान की नजर से देखता ही नहीं कोमा बेशक कुछ परिवारों में लड़कियों को पढ़ाई लिखाई कोमा नौकरियों और रोजगार वगैरह में प्रोत्साहन दिया जाने लगा है कोमा मगर विडंबना है कि शिक्षित और नौकरीशुदा महिलाएं भी प्रताड़ना से मुक्त नहीं हो पाई हैं। विराम। ऐसी महिलाओं को पुरुष मानसिकता के अलग दुष्चक्र से गुजरना पड़ता है। घरेलू वातावरण में पुरुषवादी अहम का टकराव बड़ी आसानी से हिंसा में परिणत हो जाता है।
विराम। रोजगार की जगहों पर यौन शोषण और मानसिक उत्पीड़न का जटिल घेरा है, कोमा तो समाज के विभिन्न स्तरों पर उनकी आज़ादी और गरिमा के साथ जीने का अधिकार प्रश्नांकित होते रहते हैं। विराम। महिला आयोग जरूर स्त्रियों के खिलाफ हो रहे इन अमानवीय व्यवहारों को लेकर कुछ सख्त कदम उठाते देखे जाते हैं। समाप्त। दोस्तों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ फाइल अपने Telegram channel study with HP Swami पर डाल रखा है।